शायदी कोई एक व्यक्ति होगा जिसका बैंक एकाउंट नहीं था और हमारी मिमान सा की जाती थी हम पर टिका टिपणिया की जाती थी बैंक के अगाउंट को दे दिया पैसे कहां से आएंगे अंदर गरीब क्या रखेगा एसे तो हमने जीरो बैलेंस की व्यास्ता की थी मगर सभापती मोदे मैं कहना चाहता हूँ कि आज जन्दन एकाउंट खुले है 73 करोड जन्दन एकाउंट खुले है उसमें 73 थाउजन करोड रुपया वरीब के भाड़ी प्रमाई काउंटा है वो अपनी जौपणी में रखता था अपने गल्ले में रखता था कोई चोरी कर जा पता था आज वो पैसा सुरक्सित बैंक अकाउंटों में पड़ा है और वो अपने आपको इस देश के अर्थ तंत्र के साथ जुडा हुआ पाता है सभापती मोदे जब योधना सुरू हुई तब 2014 में 77% जिरो बैलेंस अकाउंट थे और आज उसकी संख्या घटते घटते 20% से कम हो गई है सभापती मोदे सभी गरीब अपने बैंक अकाउंट का उपयोग करने लगे मैं मानता हूं यह बहुत बड़ी उपलब दी है सभापती मोदे इस देश में जिस प्रकार से वोट बैंक की पोलिटिक्स चले इसमें कुछ भी किसी को छोड़ने के लिए कहना स कटू बात सुनना इसका सभावी हमारा दिरे-दिरे लुप्त होता दिखाई परता था सबसे इतियास में जाकर देखे पाश्ट में जाकर देखे भुद्काल में जाकर देखे तो सबसे अंकिन गटना है जब लालबादुर सास्त्री इस देश के परदान मंठी थे उन्हों कि इस अपिल को सोमवार को त्रिपाटी धन्यवा त्रिपाटी जी सोमवार को मेरा जन्मन नहीं उड़ा था उसके सोमवार को खाना छोड़ दे और सभी लोगों ने इसका संदमान रखा था सास्त्री जी के बाद पहली बार ऐसी हिमत इस देश के अभीके प्रधानमंट्री और हमारे नेता नरेश रमोगी उन्होंने कहा जो संपन लोग है जिन पर इस्वर की टूपा है जिनको आर्थीक रूप से कोई प्रस्तन नहीं है वो लोग अपनी घैस की सबसीडी छोड़ द देना चाहती है आदिवास्यों को देना चाहती है ग्रामिन गरीबों को देना चाहती है और मुझे कहते हुए हरसे सभापति महदर कि एक करोड़ त्रीस लाक लोगों ने प्रधानमंट्री की अपिल को संमाल देते हुए गैस की सबसीडी को छूड़ा है और उसके बाद क् प्रधानमंत्री होता तो वित्या घाटा कम कर लेता अपने तिजोरी में उसको जमा कर लेता भारत्य जंता पार्टी की सरकार है यंडिये की सरकार है अमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी जी ने इस सबसीडी जो बची और इसके अندर खजाने का और पैसा लगाकर उज साल की आजादी के बाद 1.5 करोड से जादा ग्रामिन घरीबों के पास गैस नहीं था अपने जौंपडी में घैस का चुला नहीं था स्वच इंदन नहीं था भारतिय जनता पार्टी और NDA की सरकार ने हमारे प्रदानमंत्री जे ने एक समवेदन सिल्फ हैसला लिया कि 5 साल म को घैस का सिलिंडर देने का हम काम करें और उसमें से साड़े तीन साल हुए हैं तीन करोड तीस लाख लोगों को घैस का सिलिंडर देने का काम हो समाप्त कर दिया गया है और इसी बजेट में सरकार ये पांच करोड की जगे ये लक्सान को आठ करोड तक बढ़ाने के लिए सभापती महोद है यहां हमारे सदन में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको ऐसा लगता है कि किस्वी सदी में गैस का सिलिंडर विकास का पैमाना हो सकता है मैं कोई गरीब के घर में पैदा नहीं हुआ सभापती महोद है मगर गरीबी को मैंने देखा है डांग के जंगलों में जिते हुए आदिवासियों को देखा है पुरुवांचल में गरीबों को देखा है एक बुड़ी मा जब अपनी जोंपडी के अंदर कंडे और टेहनिया जलाकर रसोई बनाती है खाना पकाती है और उसकी पूरी जोंपडी जब धुए से भर जाती है स सभापति महधै करोरों माझो को दुआ मुप्त घर दे कर उनके बच्चों के लिए उस घर के बुडों के लिए और महीला के लिए स्वयम के लिए एक स्वयम स्वत्ष घर का निर्मान करने का काम प्रदानमंत्री जी फैसले ने किया है पर मुझे इस वास का विशेश आनंद है कि यह जो 3 करोड 30 लाग कनेक्शन दिये उसमें से 30 प्रतिसत अनुसुचित जाती की महिलाओ को देने का काम भारतिय जनता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकाने किया है सभापती महोदय ऐसा ही एक फैसला हुआ स्वचाले का स्वच्छता के अभियान के साथ इसको जुडा गया मगर ये स्वच्छता के अलावे भी अपने गरीब के जीवन में एक बहुत बड़ी त्रासदी है सभापती महोदय घर में सोचा लए न हो ना आज दिल्ली लुकियन में रहने वाले लोगों को इसका महतो मालूम नहीं पड़ता है काफी लोग ऐसे हैं जिनको इस तकलिब का ज्यानी ही नहीं होगा परन्तु सभापती महोदय एक घर घरिब घर की कलपना करिये एक 16 साल की बच्ची सुबे में कुद्रती प्रक्रिया के लिए घाव के बीच में से घुजर कर खुले में सोच क्रिया के लिए बैठती है पूरे घाव की नजर उस पर गड़ती है वो बच्ची अपनी आखे छुका देती है दिरे दिरे करकर इसका आत्माइस्वास हरोद तिल तिल कर तूटता है वो बच्ची को अभी ताय करना है कि मुझे कलेक्टर बनना है डीएसपी बनना है डाक्टर बनना है एंजिनर बनना है देश के विकास में किस तरह से मैं अपना योगदान करूगी उसका आत्माइस्वा स्वास की प्रक्रिया में हिस्सेदार आत्मी स्वास के साथ नहीं हो सकती इसके दर्द को कोई सरकार इतने सालों तक नहीं समझी किसी ने बहुत सारे लोग योदना लेकर है मैं अशानी के दाय पहली योदना मगर योदना का स्केल दिखे सभापति महोदे 2022 में हर गर में लबदी नहीं दिखाई पड़ेगी परन्तु एक घर में सोचालय पहुंचने से स्वास्त तो सुधरता ही सुधरता है महिलाओं को सन्मान के साथ जीने का अधिकार भी पहुंटा है और इसलिए उत्तरप्रदेश सरकार ने एक स्तूत्य कदम उठाया है मैं यहां इसलिए कहन चाहता हूं कि देश भर में संदेश जाए उन्होंने स्वाचालय को एक नाम देने का काम किया है उन्होंने स्वाचालय को इजद घर्द का नाम देने का काम किया है महिलाओं को सन्मान के साथ जीने का काम भारती जनता पार्टी की नरेंद्रम होधी सरकार ने स्वाचालय योदना के माध्यम से किया है सभापति मौदय घरीब के लिए घर बहुत भैतोपुन कहीं व्रूक्स के नीचे प्लास्टिक की टर्पलिंग पर सोजाना कहीं भूटपात पर या कहीं सर्दियों में बने हुए अस्थाई आवासों में रहना यह उसका भाग्य बन गया था हर वेक्ति को घर देने का स्वपन भी इस सरकाने ही दिखा है और दुरूत कती से इसकी समाप्ति के हर मागे बढ़ है ग्रामी विस्तारों में एक करोड़ पैंटीस लाख आवास की योजना को मनजूर कर दिया गया है और सहरी शित्रों में सत्तर लाख आवासों की बनाने का क काम सुरू कर दिया है सभापती महोदे बेरोजगारी इस सदन की चार दिवालों ने सब्द प्रयोक बहुत बार सुना होंगे बहुत बड़े-बड़े अब व्यस्त भासन भी देखे होंगे बेरोजगारी पर सुने भी होंगे अब पुरा सुन लो भया बहुत आकड़ों के बासन भी सुने होंगे बड़े-बड़े विद्वान अर्थसास्त्रियों को भी सुना होगा मगर इसकी यह समस्या का समाधान कोई नहीं कर सकते मैं अभी सुन रहा था इस सदन के सदस्या आनन सर्माजी और बाकी सदस्या जब चर्चा कर रहे तो उन् हम चानता हूं इस देश में बेरोजगारी की समस्या मगर 55 साल आपके शासन करने के बाद भी अगर समस्या है तुम्हें यह कहना चाता हूं किस नहीं धूंगा हम तो छे साल चाहरे साल आट साल से काम कर रहे हैं ये देश का चलाने का सोभाग्या में आठ साल के लिए मिला है इतनी विक्राल समस्या कोई आठ साल में नहीं हुए है पचपन साल जिस पार्टी ने इस देश पर साशन किया वह समस्या उठा रहे है इसका मुझे आनन्द है मगर हमने इसका समाधान ढूंगा सभापती महोदय, स्किल इंडिया, बेरोजगार युवाव को स्किल तजग्या बनाना, स्टार्ट अप, स्ट्रेंड अप और अंत में मुद्रा बैंक मैं इस मुद्रा बैंक के लिए विशेश इस सभाग्रु का ध्यान डिलाना आक्रिष्ट करना चाहता हूं सभापती महोदय, इसलिए क्यूंकि इंडिराजी का जमाना था, हमारी भूत पूरव प्रदान मंत्री थी, उन्होंने एक बहुत अच्छा काम किया था, इस देश क राज़क बैंकों के दर्वाजे गरीबु के लिए नहीं खूए ना उसके पास अचाउं था ना लॉन मिलती थी, लॉन लेने जाते ही उसके पास से इंकम टैक्स नंबर वागा गया था, अरे भईया उसका सवाल ही वह कि इसके पास इंकम नहीं है, इंकम टैक्स abuse नंबर औ से लाए उसके पास इंकम नहीं है वो तो उसका प्रस्तन है और ये बेरोजगार युवा दिसाविहीन होकर भटकते थे आज मुद्रा बैंक के कारण साड़े दस करोड युवाओं को देने का काम समाप्त कर दिया गया है लगबक साड़े चार लाग करोड लॉन दिया गया है सभावति महोदय इसमें ना गैरेंटी देनी है ना गैरेंटर लाना है सूध भी कम रखा है अभी अभी मैं पढ़ रहा था चिदंबरम साब का ट्वीट पढ़ रहा था कि मुद्रा बैंक के ताथ पकोड़े लगाने का किसी ने ठिला लगा दिया इसको रोजगारी कहते है हाँ मैं मानता हूँ कि बेरोजगारी से तो अच्छा है कि कोई युवा मद्दूरी करकर मेहनद करकर पकोड़ा लगा अपने परिस्रम से पसिना बहार कर हजारों लाकों करोडों युवा जो स्वरोजगारी की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं पकोड़ा बना रहे हैं चो सभापती महोदय पकोड़ा बनाना कोई सर्म की बात नहीं है इसको भिक्सुक के साथ कंपेल करना समय है कि सभापती महोदय वह वेरोजगार था पकोड़ा बना रहा है उसकी दिसरी पीड़ी आगे आएगी इदेश का बड़ा उद्योग पती बनेगी कोई चाय वाले का ब सभापती महोदय मैं मानता हूं कि अपने परिश्रम से अप्समें पसिने से अपना जीवन का ग्यापन करने वाला हर व्यक्ति उतना ही बड़ा है जितने हम इन सदन में बैठे हुए लोग सभापती महोदय जार तक बिजली का सवाल है बिजली का सवाल है इस देश में 70 साल की आजादी के बाद जब हमें इस देश की जनता ने सासन दिया भारतिय जनता पाइटी और एंडिये के साती दलों को सासन दिया उस वक्त इस देश के अंदर 18,000 गाव ऐसे थे जहां बिजली छोड़ दीजे बिजली का खंबा या वा बिजली पहुंचाने का काम समाप कर दिया है और कोई कोड़ा वादा नहीं है सरकार के विभाग के साइट उपर इसके सूची पड़ी हुए प्रांतसाह सूची पड़ी है 16,000 गाव में बिजली पहुंचाने का काम समाप कर दिया है 18 वी सदी में जीते हुए वो गाव को 21 सदी में लाने का काम इस देश के प्रदान मंत्री नरेंगर मोधी जीने की है इसके बाद बिजली गाउं में तो पहुंच गई घर का क्या घर में जब तक बिजली नहीं पहुंचती उसके जीवन स्तर को उपर नहीं उठाया जा सकता बिजली के साथ सिक्सा जुड़ी है बिजली के साथ स्वास जुड़ा है बिजली के साथ स्वचता जुड़ी है इस सा सभाग्य योधना का विचारा है और सभाग्य योधना के तहट 2022 तक इस देश के हर गरीब को मुप्त बिजली का कनेक्शन देने का निद्धार सरकाहने किया है और 4 करेट करोड कनेक्शन 16,000 करोड रुपय की कौस्ते देनी की सुरुवात हो कही सभापती महद है मैं मानता हू हर गरीब के गर में स्वास्त पहुचाना हर गरीब के गर में घैस पहुचाना हर गरीब के गर में रोजगारी पहुचाना हर गरीब के गर में बिजली पहुचाना हर गरीब के गर में स्वास्त पहुचाना इसी के लिए तो देश को आजाद करने के लिए हमारे पुर्खों स्लद्वात इसका होता है या विमार हो जाता है तो उसके लिए क्या करना कि सरकार ने दो योद्ना ay लाही सरकार बहुत कम मामूली से प्रीम्यम के उम्हें के अंदर प्रधान्मंतरी सुरक्षा योद्ना के तहट तीरा करोर से ज़्यादा घरीबों को सुरक्षा देने का काम सवाप्ट कर दिया गा है और पधानमंत्री जीवन ज्योती विमायोधना के तहद साड़े पांच करोर कुल मिला कर अठारा करोर से ज़्यादा घरीबों को सुरक्षा करने का काम है जन अउस अधी केंद्र के माध्यम से 3,000 से जादा PMBJP केंद्र से 800 से जादा दवाईया 10 प्रतिसत से 30 प्रतिसत दाम पर गरीब के लिए उपलब्द करा दी हैं भगवान न करे कोई गरीब को दिल की बिमारी हो जाए रखने का समय आ जाए तो स्टेंट की कौस समद कर ही उसको सुन कर ही उसको पहले एटेक आजाता था आज जो 4 लात रूपिय का स्टेंट था वो 40,000 रूपिय में और 7,000 को 8,000 रूपिय में घरीब के लिए उस सरकार ने महले उपलब्द करा है गुटने जो आर्टिफिसल गुटने बिठाने हैं उसको भी इसका भी खर्चा बहुत कम कर दिया है और इस बजेट के अंदर सभापती मोहदे मैं बड़े ध्यान से इस सदन को देख रहा था जब बजेट वी तो मंत्री जी पेश कर रहे थे इस बजेट के अंदर प्रदान म कंत्री जी एक आईश्यमान भारत की योदना लेकर आये हैं इस देश के 40 करोड लोगों को 5 लाग रुपिये की स्वास्त का खर्चा वीमा के माध्यम से मुट पने देने के लिए मैं मानता हूँ सभापती महोद है कि पूरी दुनिया में जितने भी लोगकंत्र है उस सब को लोगकंत्र की योजनाओं को कोई खंगाल कर देख ले 50 करोड लोगों को वीमा सुरक्सा देना हेल्थ वीमा देना और 5 लाग रुपिये का देना किसी भी सरकार में इसास नहीं ह है हमारे प्रदानमंति नरेंदर मोदी में किया और इसी के कारण मुझे मालूम है अभी सामने से थोड़ा आवाज आएगा इसी के कारण यह आईश्यमान भाव भारत को अब नमो हेल्ट केर के नाम से इस देश की जनता भूलान में जितना भारती जनता पार्टी की सरकार चालीस प्रसच प्रसच बड़ोतरी की गई है सभापती महोदय और इस प्रकार से घरीब कल्यान के लिए सरकार ने अंतियोदय के सिध्धान्तों को दिन्दायल जी के सिध्धान्तों को चरिजराक्त करने बहुत सारी सूची है वगर मैं थोड़ा ही लेकर आये हूँ स्तर उठाने का काम भारती जनता पार्टी की गई है सभापती महोदय हमारा देश कुरुशी प्रदान देश है देश की 70% आबादी कुरुशी पर निर्बर है 70% लोगों का जीवन ग्यापन कुरुशी के और कुरुशी पर आधारिक उध्योगों में व्यवसायों में होता है और कुरुशी को बढ़ावा देने के लिए इस देश की सरकाने भारती जनता पार्टी की सरकाने साड़े तीन साल तक साथ्यत्यपूर्ण तरीके से सभी अंग उपांगों को समाविष्ट करते हुए कुरुशी में किसान की आई दोगुनी करने की दिशा में एक बहुत बदबूत कदम उठाए पधानमंत्री इरिगेशन योदना एक अपने आप में विशिष्ट प्रकार की योदना है जिसके तहट लगबग लगबग तेर लाख हेक्टर भूमी को माइक्रो इरिगेशन से माइक्रो इरिगेशन इसमें विशाया गया है इसके माद्दम से पानी की तो बचत होगी ही और उपज में भी बढ़ोतरी होगी सब्सक्राइब नहीं परियोदना जिसके पीछे एक करोड़ अठासी लाख हेक्टर भूमी को सिंचाई से युक्त कर दिया जाएगा ये बहुत बड़ी परियोदना प्रधानमंती इरिगेशन योदना के तहट सुरू हुए जिसे किसानों की किस्मत वदलने वाली है तीस नदियों को जोडने के कारेक्रम अटल जी की सरकार जाने के बाद नदियों को जोडने के कारेक्रम को छोड़ दिया भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार नरेंद्र मोधी सरकार एंडिये की सरकार आने के बाद इन नदियों को जोडने का कारेक्रम फिर से एक बार सुरू किया गया सभापती महोदय तीन योदनाय शुरू हो चुकी है और तीस योदनाय आने वाले दो साल के अंदर हम हाथ में लेने वाले है इससे इरिकेटल लैंड के अंदर बहुत बड़ी बड़ोतरी होने वाली है परदान मंत्री महोदय जब कुदरती आपदा आती है, तब किसान के साथ कोई नहीं होता है, उपर भगवान होता है, धर्ती माता होती है, सालों से इसके राहत के नॉम्स को बढ़ला नहीं गया गया, भारतिय जनता पार्टी की NDA की सरकार बनने के बाद पहले ही साल में राहत के लिए जो नॉम बने थे, उसको राहत देने के लिए बहुत बड़ा प्रयास किया गया है, वग्यानिक एसेस्मेंट की भी एक नई पद्धती लाए हैं, जिसका नुकसान हुआ है, उसको तुरंत राहत मिल पाए, सबादी महदय, प्रदानमंत्री फसल विमायोदना, बहुत सारी फसल विमायोदना ये दे जित कह सकता हूं कि ये प्रदानमंत्री फसल विमायोदना अपने आप में एक संपूर्ण प्रदानमंत्री फसल विमायोदना है, बहुत से लेके खलियान तक कहीं पर भी पूरी प्रक्रिया में कहीं भी आपना आ जाती है, किसी भी प्रकार की आपना आ जाती है, तो किसान को अपना फसल विमा मिल पाई इस प्रकार की व्योस्ता इसके अंदर करी है और हर गाव का अलग सर्वे किया जाना पहले ब्लॉक्स के सर्वे होते थे ब्लॉक के सर्वे की जगे हर गाव का सर्वे करने का नीर्णे किया गए सभापती महोदे और मुझे कहते हुए आनंद है क पहले एकाद करोड के आसपास किसान इसका फाइदा उठाते थे 2016-2017 में पांच करोड सतर लाख किसानों में इसका फाइदा उठाया है और तेरा अजार करोड से जादा भुक्तान किया गाया है सभावति महोदय किसान जो उत्पादन करता है उसको अगर अच्छे दाम नहीं मिलते हैं तो किसान के हिस्से में कुछ नहीं आता और धीरे धीरे इस देश की सभी मंडियों को इमंडि में तब्दिल करने के लिए सरकार ने एक योजना बनाई है अभी काम थोड़ा धीरे चल रहा है मगर दिशा सही है चारसो पच्पन मंडियों को इमंडि में कन्वर्ट कर दिया गा है और 31,000 करोड रुप्यों का बिक्री और क्राय इसी मंडियों के माध्यम से घत वित्तियर साल के अंदर हुआ है मैं मानता हूँ ये बहुत बड़ी उपलब दिये सभाबती महद यूरिया जबसे मैं सारवजनिक जीवन में हूँ यूरिया की किलत को हमने देखा है गुजरात में तो यूरिया के कारखाने अभी भी चल रहे हैं फिर भी गुजरात में किलत होती थी जो उत्तर के राज्य वी बहुत बड़ी मात्रा में चल दए शबापथी महअता एक ही नेने की आगा है नीम कोटेड युरिया नीम को टिवर्या कारण युरिया का इंडस्ट्री में उपयोग समात हो गया है करहिए न इंडस्ट्री में जाने वाला युरिया बाजार में आगाया, इसके कारण आज सब किसानों को युरिया मिलता है, युरिया का उसका खपद भी कम हो गाया है, और उसकी पेस्टिसाइड का खर्च भी कम हो गाया है, इसके साथ गुरकपूर, सिंद्री, बरोनी, तालचेर और रामगुंडम, यह सार एकार खाना, एक इसा मत समझेगा, मैं सभी सभासदों को आपके माध्यम से कर, यह हमने नए नहीं बनाए, अलग-अलग सरकारों में बंद पड़ गए थे, जिसको चालू करने की सूध नहीं ली गई थी, यह 6 के 6 कारखाने, भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने फिल से, और यह 6 कारखाने छे खार काने का उटपादन आने के बाद ऐसा जरूने पड़े, डेरी के लिए भी 11,000 करोड की योदना रखी गई है, जैविक खेती के लिए भी एक अच्छा इनिसिटी लिया गया है, लगबग साड़े बाइस लाख हेक्टर भूमी को जैविक खेती के नीचे लाने का का कल दिया गया है, स्वाइल हेल्थ कार, सभापती मोदे इस पर मैं विस्तार से बात इसलिए कि करना चाहता हूं कि नई चीज है, इस सदन के बाध्यम से देश के किसानों तक जानी चाहिए, देश का किसान जो अपने खेत में अपने खलियान के अंदर रहता है, हरदम पसिन अबहाता है, उसको मालूम नहीं, इसकी मिट्टी में क्या चीज पड़ी है, प्लस क्या है, माइनस क्या है, अंदर कौन सा क्रॉप होगा वो मालूम नहीं, कितना पानी चाहिए वो मालूम नहीं, कौन सा क्रॉप होगा है, इसकी मिट्टी की प्रत क्या है, वो मालूम नहीं अंदर उसकी मिठ्टि किस प्रकार से है कौन से क्रॉप अच्छे हो सकते कितना पानी चाहिए कौन सा खाज चाहिए जह सारी चीजे इसके अंदर लिखी हुई होती है और 14 भासाओं में लिखी हुई होती है लगभग 3.5 करोर से ज्यादा किसानों को सोईल हाल कर देने का काम ये तीन साल के अंदर समाप्त कर दिया गया है, चार सो साथ फुल फ्लेज प्रयोक सालाय बना दी गई है, और चार हजार मिनी लेब बनाने का काम भी एक तरीके से सुरू होगा है, मन्ने सभापती महोदय और सबसे अंतिम बात में किसानों के बारे में एक कहना चाहता हूँ, कि आजादी के सत्तर साल के अंदर एक पोलिटिकल नारा तो होता था, किसान को अपनी लागत से डेड़ गुना समर्थन मुल्य देना, और सबको लगता था है, पोलिटिकल नारा है, एक पार्टी होती थी, तो इसके खिलाब दूसरी पार्टी उप्योग करती थी, दूसरी पार्टी आती थी, तो पहली पार्टी उप्योग करती थी, मैं मालता हूँ थाजाद हिंदूस्तान में बहुत बड़ा क्रांतिकारी कदम है सभापती महोदय इसी के कारण किसानों की आए दुगनी करने का जो लक्स रखा गया है उसमें वाइड कांटी, ब्ल्यू कांटी, नई ग्रिन कांटी, माइक्रो इरिगेशन ने सारी चीजों को समाहित करते हुए ये कदम भी खिसानों की आए दुगनी करने के लिए दिसाने जाए जाएगा सभापती महोदे, ये सरकार जब से चली, इस सरकार का एक सिध्धांत रहा है, कि हम फैसले ऐसे नहीं लेते हैं, जो लोगों को अच्छे लगे, सरकार हमने देखी है, सभापती महोदे, वोट बेंक जनरेट करने के लिए लोगों को अच्छे लगे, ऐसे फैसले लेने वार वित्तिय डिसिप्लिंग के कारण, फाइनशल डिसिप्लिंग के कारण, सारे पेराबीटर्स इंप्रूव हुए है, मैं इस पर ज्यादा बोलना नहीं चाहता, हमारे साथी बोरेंगे, एग्रिकल्चल ग्रोथ रेट जो माइनस पॉइंट टू परसंट था, वो चार मुद्रास्पिती 9.5 से 1.5 तक पहुंची है, इंट्रेस्ट रेट आट पतिसत से 6 पतिसत पला है, चालू खाता गाटा, राजकोशिय गाठा, इस सब अपने पेरामिटर्स को छूते हैं और FDIB, FDI inflow भी बढ़ा है, फोरेक्स रिजव, अब तक का रेकोर्ड फोरेक्स रिजव, 407 बिलियन डॉलर आज भारतिय जनता पार्टी की सरकार के सासन में है, लगेंदर गोदी भी के सासन में है, और इसके कारण बहुत सारे रिफॉर्म्स भी किये गए हैं, और ग्याटिंग इलेक्टिसिटी की रेंकिंग हो, ग्लोबलाईएसन इंडेक्स हो, ग्लोबल कॉंपिटिवनेस इंडेक्स हो, बहुत सारे चीजों में हमने रेंक को आगे बढ़ा है, मैं इतना ही कहना चाहता हूं सभापती महोदय कि सबसे एक स्तूत्य काम अगर किया गया है तो इस देश की मौसमों के हिसाब से बजेट को लाने का फैसला थे पहले हम बजेट को लाते थे 28 फरवरी को, पास होते होते अप्रील आ जाता था और बाद में मौनसून आ जाता था, इस भारतिये जनता पाटी एंडिये की सरकाने वर इस देश के प्रधान मंत्री संद्र मोदी जी ने एक फैसला दिया कि सब एक फरवरी को इस देश का बजेट आ जाएगा, इसके कारण बजेट के इंप्लिमेंटेंटेंशन के लिए बहुत अच्छी सहुलियत हुई है, देलवे बजेट को भी हमने परफॉर्म कर दिया, सभापती महोदय, एक बहुत ब नाम है GST, GST यह अपने आप में बहुत बड़ा सुधार है, दुनिया में सबसे बड़ा बिक्री और सिवा करका अगर कोई सुधार हुआ है, तो हिंदुस्थान का GST है, क्योंकि हमारे अर्थ तंत्र का जो आतार है, उसमें कोई कल्पना ही नहीं कर सकता, इतने सारे राज जी के नेत्रुत में ये देश ने एक देश एक कर का स्वपन साकार कर लिया है, पूरे देश में एक समान करकी व्यवस्ता दुरे, मन्य सभापती मोहदय, इस पर बहुत सारी राजनिती सदन के बाहर हुए, मुझे लगता है, मुझे इसके बारे जिम में जो सक्त्य हकिकत ह वो कहनी चाहिए, सबसे पहले तो कहते हैं कि भारतिय जनता पार्टी की सरकारों ने जब कॉंग्रेस की सरकार थी, तब GST का विरोध किया था, सभापती मोहदय, यह बात सकते नहीं है, मैं बताता हूँ, सुन लिजे न, मैं बताता हूँ, और सुनिये न, आनन जी, आप सुनिये, सभापती मोहदय, भारतिय जनता पार्टी ने कभी GST का विरोध नहीं किया था, भारतिय जनता पार्टी ने GST के तरीकों का विरोध कि और सरकारों को क्यों भरोसा नहीं था क्योंकि यूपीय सरकार ये कर सुधार लेकर आई थी सीएश्टी को 4% से गटा कर 2% कर लिया था आपको याद होगा कि 4% से गटा कर 2% हुआ था जो घाटा था राज्यों को आप लोगों को चुकाना था यूपीय सरकार ने चुकाने था मगर साफ वादा खिलापी हुई राज्यों को घाटा चुकाया नहीं गया सैती सजार करोड रुपया एंडिये सरकार ने चुकाने का काम यूप भरोसा नहीं था राज्यों को फेडरल स्ट्रक्चर की भावना को किसने नस्ट किया जब एक वचन दिया जाता है वचन की पालना नहीं होती है तो कोई भरोसा नहीं करेगा और सब राज्य चिंतित थे सब राज्य जीएश्टी से नहीं डरते थे जीएश्टी के कि योदनाव को आगे बढ़ाने के लिए उनके मन में एक सवाल था जिसका समाधान हमारे प्रदान मंत्री और विल्ट मंत्री ने डूंगा 14 प्रतिसत 14 प्रतिसत रहवन यू पर बढ़ोत्री देने का वादा किया तब जाकर सभी राज्य सहमत हुए सभी राज्य तब सहमत यह 14 परसंट रेवन्यू ग्रोथ का जो हमने वादा किया वो सिर्फ साब्दिक वादा नहीं था फियेश्ट्री की तरह साब्दिक वादा नहीं है Constitutional Guarantee हर राज्य को दी गई है कि अगर आपकी आयकाम होती है तो भारत सरकार उसका भुकतान करेगी और 22 राज्यों को आज वो नुकसान का भुकतान भारत सरकार कर देगी इसलिए भरोसा बना है सभापती महोदय विरोध इसलिए था कि भरोसा नहीं था हमने भरोसा पैदा करेठीज सांक किया ऐसा रास्ता डुंगा तब जाकर जीएश्ट्री पास हुआए सभापती महदय जीएश्टी को इतने विक्राल तरीके से लोगों के सामने रखा जा रहा है जैसे बहुत बड़ी दिक्कते आने वाली है देश का व्यापार बंद हो जाएगा छोटे और मदले व्यापारियों की दुकाने बंद हो जाएगी लगूद्योग बंद हो जाएगा मैं आपको कहना चाता हूँ मैंने इसका डीप स्टडी किया है सभामती महदय कुछ नहीं होने वाला है एग जीएश्टी के कारण देश का व्यापार बढ़ने वाला है लगूद्योग और छोटे व्यापारी और मजबूत होने वाला है सभामती महदय पहले इस देश की उसको समाप्त करकर एक टैक्स बनायागा सभामती महदय व्यापारी की दिक्कत कभी बढ़ने सकती कम होती है पहले 15 इंस्पेक्टरों को अपने बुक्स ऑप एकाउंट दिखाने पड़ते थे 15 इस पेक्टर को आज एकी इंस्पेक्टर से डील करना है सभामती महदय को एक एक बार चुंगी की जब रेड हो जाती है वो व्यापारी को जाकर मिलें अगरवाल जी तो यहां बैठे हैं उनको मालूम है चुंगी की जब रेडे होती है तब क्या होता है सेल्टेक्स के नाके पर जो एक-एक दिन की लंबीर ट्रांस्पोर्ट की लाइने लग जाती थी ट्रक्स की उस्वक्स थिति क्या होती थी ट्रक का उपयोग उतना उसका कुटना कम हो जाता था कितना महगा परता था ट्रांस्पोर्टेशन यह जरा उसको पुछिए 15 इंस्पेक्टर की जगे एक इंस्पेक्टर अगर आपके बुक्स और अपको देखेगा मुझे नहीं ट्रक को आप मर्च कर लेते हो एक टैक्स बनाते हो तो सुरूवाती दिक्कते सभावपती मोहदय आती हैं मगरे सरकार समवेदन्शिल सरकार है जी हैश्टी के आने के बाद तीन महेने के बाद इक सरकार ने बहुत बड़ा समववाद का अभियान चला है सारे संससभ्य, सारे अधिकारी, सारे मंत्री, चंबर ओपॉमर्स में गए, छोटे व्यपारियोग के पास गए, लगूर द्योग वालों के पास गए और उसको सुनने की प्रक्रिया किया, सभापती महदे उसके अंदर से बहुत सारी चीजे आए, कि दिक्कते क्या है, वो दिक्कतों को एक एक के करकर रिजॉल करने का शुरू किया, और 23 मिटिंगों में 30 से ज्यादा प्रोसीजरल चेंज करने का काम, ये भारतिये जनता पा अज़म से सदन को और देश को मैं बताना चाहता हूं कि 400 चीजों के डाम एक 23 मिटिंगों में कम कर दिया गया, 400 चीजों के दाम, 1100 में से और 1500 चीजों को टैक्स फ्री कर दिया गया, लगवक 1100 में से साड़े 500 चीजों पर टैक्स कम करने का काम, जी एस्टी आने के बाद यह भरतिय जनता पार्टी की सरकाने की आये, 30 procedural changes किये हैं, अब सभापती महोदय जैसे वनने ऐसे होता है, आम सभावों में, कि जी एस्टी यह सिर्फ भरतिय जनता पार्टी का बेबी है, जी एस्टी काउंसिल बनी है, इसमें हर देश का मुख्यमंट्री आता है, हर देश इस्टी काउंसिल में अपनी अपनी राय रखता है, सभापती महोदय मैं कहना चाहता हूं कि 25, 23 से 25 मिटिंगे हुई है, एक भी एक भी प्रस्ताव पर मत्दा नहीं हुआ है, सारे के सारे प्रस्ताव इने निमस है, अगर आप विरोध करते हो, विपक्स के मित्र अगर वि 90 मंत्री, कॉंग्रेस, सासित, राज्यों के आए हैं और सहमती दिये, आपकी सहमती से हुआ है, जी एश्टी काउंसिल में एक भासा, सदन में दूसरी भासा और आमसभा में तीसरी भासा, यह किस प्रकार की राध दिती है, किस प्रकार से देश को हम आगे बढ़ा हैं, हम क यह रोक नहीं सकते, सभापती ही रोक सकते, सभापती महद है, सभापती महद है, क्या हम इसकी मिनीट्सों को सारवजनी करें क्या, कि इसमे फला पार्टी की सहमती है, फला पार्टी की सहमती है, कोई पार्टी बाकी नहीं है, सब की सहमती है, क्योंकि सरवानुमत से फैसला हुआ है और सभापती महोदे सब्बड क्या उपयोग होते हैं गबबडशिंघ्स है कोने गबड़ सिंग एक मसूर हिंटी फिल्म थी सुले उसमें रखेत था सोले फिलम एक रखेत का पातर का नाम्य गबड़ सिंगे यह धक रहे हैं कानून से बना हुआ टेक्स वसूल करना डखेती है कितनी समझ रखते हैं लोग जो इसको गबबर सिंग टेक्स करते हैं और गबबर सिंग टेक्स जाता कहा है ये जीहेश्ट्री जाता कहा है सभापति महोदय वन रेंक वन पैंशन देने के लिए वो जवान के बेंक पैंशन देने के लिए जाता है गरीब को घर देने के लिए जाता है सभापति महोदय सवबाग्य योदना के तहर उसको बिजली देने में जाता है लोगों को कर देने के लिए ना उत्साना या ठीराजनिती की निसानी है किस दिसा में हम देश को ले जाना चाहते हैं हम सब आभ ने सोचना पड़ेगा क क्योंकोई एक दल की बात नहीं है आज हम है कल आप भी आसकते हो कि अ Smart嗎 कि हमारी मानसिकता ऐसी नहीं है आ कि सभापति महोदई हमारी मानसिकता ऐस नहीं है कि यावच चंद्र दिवा करो हमारा ही शासन रहेगा ये लोगतंत्रे जन्ता किसी को भी बिठा सकती है पच्पन साल आप भी बैठे हो देश इस तरह से नहीं चलता है जी देश कुछ मुद्दों में दलगत रातनीती से उपर उठकर चलाना पड़ता है सभापती महोदाय मैं आपके माध्यम से सारे लोगों को अपिल करना चाहत हूं जी एश्टी ये देश का भविस्य सुधारने वाला एक अच्छा रिफॉर्म से इसको सबने सयोग करिए जन्ता का मन बनाने के लिए सरकार का सयोग करना चाहिए ऐसी मैं अपिल मात्र कर सकता हूं अध्यक्षी बाकितों राजनिती करने के लिए बहुत सारे इक्षेत गुना नेशनल आईवे कंस्रक्शन में दू गुना नेशनल highest अगुना के ओडर देने में साड़े चार गुना डूलर रोड कंस्रक्शन में दू गुना, फंड के मामले में तीन गुना विलेज कनेक्टिविटी के मामले में 2014 में 56 पतिसद गाओं को रोड से जोड़ा गया था आज 82 पतिसद गाओं को गाओं से जोड़ा काम समाप्त कर दिया गया है और 5,29,245 किलोमीटर घ्रामीन सड़के बनाने का काम मन्य सभापती महदे समाप्त हो गया है रेल्वे में भी नई रेल्वे लाइन के कंस्ट्रक्शन में 307 किलोमीटर तेरा चोधा में थी 16-17 में 953 किलोमीटर है ब्रोड गेज कनवर्जन में 750 किलोमीटर थी इसको 1000 किलोमीटर तक पहुँचा गया है डबल ट्रेकिंग रेल्वे लाइन में 500 किलोमीटर से बढ़ा कर 882 किलोमीटर रेल्वे आउटले को बढ़ा कर धाई गुना कर दिया गया है अब एक लाग 31,000 करोड रेल के लिए आबंटिक किये गए 16-17 में ग्रोस रेवेन्यू में भी 19 बिलियन डॉलर से बढ़ा कर 25 बिलियन डॉलर तक पहुचाने का काम किया होर एड़पोर्टों की संख्या को हम दो बारा चुनाओं में जाने से पहले पाँच गुना करने का लिए सबता है बैंकिंग के जो बात मैं कह चुका हूँ इसलिए आगे कहना नहीं चाहता पावर सेक्टर के अंदर भी सभापती महोदे बहुत सारा काम हुआ है इंस्टॉल कैपेसिटी गिगावट में पहले दो सो तैला इस टू फोटी त्री गिगावट थी अब 333 है ट्रांस्पीशन कैपेसिटी जो 2,91,000 थी उसको बढ़ा कर 3,91,90,000 किलोमीटर तीन साल में बढ़ाएगा है पीक पावर डेफिसेट में 9 परसंट थी उसको 1.6 परसंट तक सिमित कर दिया गया है पटलब पावर सर्प्रस टेट बनने की दिशा में हम जा रहे हैं इंस्टॉल विंड कैपेसिटी 21 गिगावर्ट की जगे 31 गिगावर्ट हो गई है सोलार टैरिफ 12 रूपिय यूनिट खरीदा जाता था अब धाही रूपिय यूनिट सोलार खरीदा जाता है इस्ट्रॉल सोरा केपेसिटी 2.6 गिगावट थी इसकी जगे 12 गिगावट कर दी गई है अने लेक्ट्रिक विलेज की संख्या 8,542 थी अब सिर्फ 1948 गां वीजली के बगर के रह गए है कॉल प्रोडक्शन को 462 मिलियन मेट्रिक टन था अग 554 हुआ है बहुत सारी और भी ची अब बाकी के लोग बोलेंगे आज चिंटा मत करें सभापाची महोदाई सबसे देश की सुरक्षा किसी भी देश के लिए बहुत महत्वपुन होती है सभापती महोदे मगर देश की सुरक्षा तब तक फिक से नहीं हो सकती जब तक उसका जवान फोजी अपने आपको सुरक्षित समझे और घर्वानवित करता हुए समझे इस देश के जवान 40 साल से वन रेंक वन पेंशन की मांग करते थे अनेक सरकारे आई अनेक सरकारे गई वन रेंक वन पेंशन को कोई छूता नहीं था अगर किसी ने किया तो चुनाओ के वक्त पर 100 करोर का एक ठोकन बजेटरी प्रोईजन करकर जवानों को जासा देने का काम क किया मन्ने सभापती महोदय एंडिये की सरकाराई बादपा सरकाराई नरेंद्र मोदी जी प्रधान मंत्री बने हमारा चुनावी वादा था एक ही साल में हमने वन डेंग्ट वन केंपेंजन के दिने को बढ़कर देश के जवानों को हर आठ हजार करोल प्या देने का काम किया इससे उनका होसला बड़ा है सभापती महोदय चवाली डिग्री टेंपरेचर में कच्छो और राजस्तान के रिजिस्तान में काम करता हो या माइनस 44 डिग्री पे पहाड़ियों की चोटियों पर काम करता हो उसके परिवार की चिंता करना इस सरकार अपना फर्ज समत्ती है और वन रेंक वन पेंशन मैं मानता हूं उनके लिए बहुत बड़ी राहत है जिसको हमने समाप्त कर दिया है मानने सभापती महोदय इस देश में जब से ओपरेशन टोपा समध्या का समापती मुझे लगता था इतना तो आप समध लेंगे सभापती महोदय इस देश में कई बार आतंकवादी हमले खुए आतंकवादी हमले देश की सिमाओं की सुरक्सा करने वाले जवानों के थानों पर भी हुए इनके कैमप पर हुए और बहुत सारे जवान हताहत हुए मगर इतने सारे समय के अंदर किसी ने भी इसको जवाब देने का उचित नहीं समध्या था एक तिन सवेरे उर्वी में तड़के सुबह तिन बजे पाक प्रेरित आतंकवादियों ने हमला किया बारा जवानों को जिन्दा जला दिया गया कायरता पूर्ण हमला था उनको लड़ने का मौका भी न दिया गया जिन्दा जवान जल गये सोते सोते जल गये पूरे देश बर में गुसा था आक्रोस था हतासा से कि अब क्या होगा ज्यादा से ज्यादा क्या होगा पहले क्या हुआ था तो प्रधान मंत्री जी का एक स्टेटमेंट आएगा, सब दूख व्यक्त करेंगे, आक्रोश व्यक्त करेंगे, और फिर बाद समाप्त हो जाएगी। मगर इस बार ऐसा नहीं हुआ सभापती महोड़य इस बार भारतिये जनता पार्टी की सरकार थी और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी थे एक सब्द भी नहीं बुले वो एक भी स्ट्रेटमेंट नहीं आया दस दिन के अंदर अपनी ध्रड रादनितिक इच्छा सक्ति का पर वापीस आगए और जिस क्षण ये जवान वापीस आए वो क्षण देश के इतियास में देश की सुरक्सा के इतियास में इतियासित रुप और उसी क्षण सभापती महोड़य देश को देखने का दुनिया का नजरिया बदल गया उनको लगा कि इसराइल और अमेरिका के ब सुरक्सा देश की कितनी एहम हो सकती है इसका परिचाय देश के प्रधानमंती नरेंद्र मोदी जी ने सर्जिकल स्ट्राइक के माध्यम से दिया है और बाद में भी तीनो सेनाओ का मौडरनाइजेशन मुझे कहने में थोड़ा संकोत नहीं है मैं पक्सा पक्सी नहीं करता मग लगबग लगबग हम जब सासन में ठप पड़ा था हमने ड़ताल का एक ब्लूप्रिंट बना कर तीनो सेनाओ के मौडरनाइजेशन को आगे बढ़ाया और तीनो सेनाओ को अत्यानोधी अत्यादूनिक हठ्यारों से लैस करने का काम किया है उसकी संचार व्योस्ता को भी च पूर्लिस मौडरनाइजेशन बीजेपी के साथ जुडा हुआ सब्द है इसलिए बीजेपी के साथ जुडा हुआ सब्द है पहले एंडिये की सरकार आई थी तो मौडरनाइजेशन सुरू हुआ था बाद में एंडिये की सरकार गई यूपीय की सरकार आई मौडरनाइजे हमारे देश के लिए बहुत महतुपून मसला है कस्मीर, जब हमने वहाँ सासन समाला नई सरकार बनी, कडाई शुरू ही, पत्रा हुआ, सब लोगों ने देश भर में एक चर्चा चले, कि सरकार की कास्मीर नीती कैसी है, सफल है या भीफल है, किस निसा में जा रहे हैं, कस्मी हाथ से तो नहीं चला जागी, इस प्रकार की चर्चा है चलनी लगी थी, मगर आज मैं कह सकता हूँ कि कास्मीर विगत 35 साल में सबसे ज़्यादा सुरक्षित और सांध कडिश है, आज विदेश से पैसा लेकर हवालों से अलगावाद फेलाने वाले, टेरिजम फेलाने वा कैसे हैंडल किया है, यह सरकार ने सामाजिक बडलाव के लिए भी बहुत सारे काम किये, सबसे पहला काम, काका साहब कालेलकर कमिशन के वक्त से इस देश का पिछड़ा वर्ग इस घड़ी की प्रक्षिक्सा में था कि पिछड़ा वर्ग आयोग को समवेधानिक माननेता मिल भारती जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार, NDA सरकार ने फैसला लिया और पिछड़ा वर्ग आयोग को समवेधानिक माननेता देने का दिल हम ले इस देश के करोड़ों पिछड़ा वर्ग के लोगों को जो आसा अपेक्सा था उसको पूरा करने के लिए बिल लेकर आ लेकर आये थे हम तो हम तो लेकर आये थे और यह बात रेकोर्ड पर रहे यह बात रेकोर्ड पर रहे कि सपा समर्धन करेगी सभापती महोद है हम तो राजय सभा में लेकर आये थे में सपाटी और कुद दलों ने इसका विरोध करकर सभापती महोदाए सभापती महोदाए मंत्री भी है मैं ये सदन में मैं सदन में विरोध सब्द का प्रयोग इसलिए किया है सभापती महोदे सदन में मैंने विरोध सब्द का इसलिए प्रयोग किया है कि विरोध का तरीका बदलने से विरोध बंद नहीं हो जागा आपने विरोध का तलिका अलग चुना है और ये मत मानिये कि जनता है समत्य निये सब कुछ जानती है जब चुनाओं में जाएंगे पीछरा वर्क को कॉंग्रेस ने जवाब देना पड़ेगा देश के वबीसी वर्क को जवाब देना पड़ेगा कि इनके सन्मान की इस बात को क्यों रोका पुरा देश देख रहा है सभाबती महदय इस बिल को रोका है मैं तो आज भी सारी पार्टियों को अपिल करना चाहता हूं भारती जनता पार्टि के संसरे जाते कि बिल में कोई रादनिती नहीं है पिछरे वर्क को सन्मान दिलाने की बात है सभाबती महदय इतने सालों से अजादी से अब तक इस देश की मुस्लिम महिलाओं को नियाए नहीं मिलता था त्रिपल तलाग का कानून उसको कई बार अब सुनिये ना थुड़ा कई बार देश की अलग-अलग अदालतों में देश की अलग-अलग अदालतों में चैलेंज किया गया मुस्लिम महिलाओं माताओं बहने कई बार इस देश की अदालतों के पास अपने अधिकारों की रक्षा के लिए गी ऐसा नहीं है कि पहली बार अदालत ने फैसला दिया है साब आनू के केस में भी फैसला दिया था तब कानून बना कर उसको रोकने का काम कॉंग्रेस पार्टी ने कि अधिकार देने के लिए उनको समान्टा का अधिकार देने के लिए उनकी सामाजिक सुरक्सा देने के लिए जब क्रिपल तला का बिल लेकर आये राज्यसभा में इसको रोक किया गाए मैं तो आज भी कहता हूँ आज भी कहता हूँ अगर विरोध नहीं करते हैं कल को हम लेकर आ सकते हैं अधिक हमेगे पती है हम तो लेकर आये थे महिला अरक्षन आध भी नहीं लापाये थे हम प्राइत नहीं करबाये लोग सभाइं कर लिसा प्रेज प्रीज प्रेज़ अरेब्दे विजुए अरे अधिस पुरिया जी प्रेस अब इतना अनुभूव यह वरिस्त है क्यों आपने बोना बस हो गया है यह पांच लोग कड़े होकर अपने अपने बोले उपदती क्या है विपक्ष का नेता है बाकी सदे से जब मौकर मिलेगा आप एफेक्टिवनी काउंटर करिया इसमें क्या है सभा प्रदान मंत्री की दूर द्रश्टी ही थी कि अपाहीज की जगे दिव्यांग सब्द को कानूनी जामा पहना कर उन्होंने उनको संद्मान देने का कांती है प्रदाग सभापती महोदय इनके रिजर्वेशन में भी बड़ोत रिकी है चाहे ट्रांस्पोर्टेशन हो चाहे एरपोर्टों हर जगे पर दिव्यांग को अपमानित न होना पड़े इस प्रकार की सुचना है सरकार की वरसे प्रारित की गई है सभापती महोदय सबरगा सगरबा महिला है जब भी सगरबा होती थी अगर वो काम करती है तो उनके मन में चिंता होती थी कि उनका बच्चा पैदा होने के बाद 6 मैने जो बहुत महतोपुन होते हैं बच्चे की देखभाल कौन करेगा किसी की आर्फिक सिती अच्छी हो नहो खुद के स्वास्त की चिंता करना बच्चे के स्वास्त की चिंता करना इस पर किसी का ध्यान नहीं गया था भारती पाइटी की ये सरकार, NDA की ये सरकार, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सगर्भा मैलाओं को बच्चे के जन्म के बाद 26 वीक तक की छुप्टी देकर, जच्चा बच्चा दोनों का समाल लेने के लिए एक बहुत बड़ा कदम उठाया है, मैं मानता हूं ये सरकार के समवधिन सिर्ख चहरे को हमके सामने याघते हैं, सभापती महोदय, बहुत सारे इनिसिटिव सरकार की वरसे लिए गए हैं, स्वच्चता कोई सरकार, बहुत सारे काम ऐसे होते हैं, जो सरकारी सिर्फ सरकार नहीं कर सकती, जन्ता को साथ में लेके करने पड़ Об자cial के जन्द काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी जीने का है किया है मैं मानता हूं कि पीडियों तक इस स्वच्छक्ता का संसकार देश को स्वच्छरगे का बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अच्छे परिणाम देखने को मिल रहे जंडर रेश्यो भी बच्चियों का अब धिरे घिरता जा रहा है बेटी बेचाओ बेटी पढ़ाओ जैम योग दिन पूरे विश्व के अंदर मनाने का प्रस्ताव हमारा यूएन ने मान लिया आज हमारी सांस्क्रोतिक धरोहर योग पूरे विश्व के स्वास्ता काल्यान के लिए काम करी है डीबीटी डीबीटी की चर्चाय होती थी किसी में सहास नहीं था सभापती महोदय इस देश में बहुत बड़ा स्कैम चलता था जिसकी कभी ना दो में से एक भी सदन ने कभी नौट किया ना देश के मिडिया ने भी कभी नौट किया डीबीटी के माध्यम से सारे फाइ करोड रुपिया आप बचे है माने ज़िए 57 थाउजन करोड रुपीज कहा जाता था है पैसा मैंने कहता कोई एक व्यक्ति खा जाता था अगर व्योस्ता के चिद्रों के कारण लोगों के घाड़ी कमिन पसिने की कमाई का पैसा ऐसे लोग ले जाते थे जिनका अधिकार नही देश में बहुत सारी नितियां बनाने के लिए काम में आ रहा है मैं मानता हूं कि यह प्रमपरा आने वाले दिशों दिनों में देश को बहुत आगे ले जाने के लिए अपने आप में बहुत-बढ़ा काम करेजी अभी-अभी खेलों इंडिया का जो इनिसेटिव है जो इ लो इंडिया के अंदर दिखाई पड़ते हैं देश के बच्चों के खेलने की आधत चली गई थी सभापती महोदय हम सभापती महोदय एक खेलो इंडिया ने इसको बहुत आगे बढ़ाया है 115 पिछड़े जिलो को आगे बढ़ाने के लिए विशेष कारययोधना इस देश में कभी ऐसा नहीं सोचा गया पिछड़ गया पहली बारे सरकार 115 जिलो को चिलिध करकर उसके लिए विशेष कारययोधना लेकर आईये मान्य सभापती महोदय मैं मानते हूँ बहुत बड़ा इनिसेटिव है सभापती महोदय काफी सारी ऐसी चीज़े हुए जिससे देश का गवराव बड़ा है पैरिस समझोते में जल्दी से ही समाप करूँगा आप चिंता मत करिए पैरिस समझोते में भारत का जो रोल रहा उसने पूरी दुनिया में भारत को गवराव दिलाया है डाओस में अभी जो प्रधान मंत्री जी का उध्गाटन भासन था मैं मानता हूँ हर भाद्टिय के लिए गवराव का प्रिस्वापती महोदय दुनिया जिस दिशा में जा र चाओ दिखाए बगर देश कितना बड़ा है और कितनी उंचाई पर हम है वो दुनिया का काम दावस के अंदर किया है मैं मानता हूं यह बहुत बड़ी बात है UN assembly के अंदर हो यह अमेरिका की Senate के अंदर समानता के भाव के साथ अमेरिका की संसत को जिस्त प्रकार से संबोधित किया कि देश को दुनिया में घवरव दिनल रहें वाली घटना है सभावती महोदय अंत्रिक्स में 104 उग्र इसरों ने एक साथ छोड़कर रेकोर्ड बना एक उग्र दो उग्र तेरा उग्र तीस उग्र तक पहुंचे थे एक साथ 104 उग्र अंत्रिक्स में स्थाफित करकर इसरों ने एक रेकोर्ड बना है मैं मानता हूं कि इससे देश के सोचने का स्केल बजलता है देश का युवा हम सबसे पहले होने चाहिए इसकी भूख उसकी जगी है देश का स्केल बदलने का काम इस सरकार ने किया है डिज मैं मानता हूं सभापती महदय के बहुत बड़ी उपलब्ती है सभापती महदय जब हम सरकार में आये तब भ्रष्टाचार के लिए भी हमने कहा था कि हम इस देश के अंदर से भ्रष्टाचार को निर्मूल करने का निष्टावान प्रयास करेंगी सभापती महदय बारा लाक करोर के गपले घुटाले की सरकार के बाद हमारी सरकार बनी साड़े तीन साल हो गए मगर हमारे विरोधी भी हम पर भ्रष्टाचार का एक भी आरोट नहीं बढ़ा सकते हैं इस पतार का हमने काम किया है कॉल ब्लोक की निलामी पारदर्सी तरिके से की ख़दानों की निलामी पारदर्सी तरिके से की स्पेक्ट्रम की निलामी पारदर्सी के तरिकों से की और एक तीनों निलामी में यूपीए सरकार के समय सुप्रीम कौट ने तीनों निलामियों को रद करना पड़ा था और आज हम इतना निश्चित कह सकते हैं कि इसमें कोई ब्रश्टाचा नहीं हुआ है कालाधन के खिलाब एक सोची समधी रणनेती के तहर बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी गई है सबसे पहला कैबिनेट का पहला प्रस्ताव SIT को बनाने का हमने किया जिसको कई महिनों से सुप्रीम कोट के आदेश के उपरांत भी लड़काया जा रहा था सारी सुचना है SIT को ट्रांसपर कर दी गई कई नए कानून बनाए बेनामी संपती का कानून में से एक है अंतराष्टिय मंच उपर देश के वीत मंत्री और तुधान मंत्री जी ने चर्चाओं में काले धन के लिए एक अंतराष्टिय सहमती बनाने का सफल प्रयोट किया और इसके कारण पूरी दुनिया में बहुत बड़ा फाइदा हुए साइप्रस, मौरेशियस और सिंगापूर के रास्ते से जो पैसा आता था काला धन घूम कर आता था एक अलग तरीके से आता था वो संधियों को समय से पहले समाप कर दिया गया नौत बंदी के कारण भी बहुत बड़ा काले धन पर करेरा प्रहार हुआ है और तीन लाग से जादा तीन लाग से जादा सेल कमपनियों को बंद करने का थी सभापति महोधए अब तक सतर साल के इतियास में जीतनी भी सरकारे आई वो बंद में फशिव है प्रेश प्रेश द्वंद में फसी कि सरकार किसानों का विकास करेगी या उद्योगों को बढ़ावा देगी सरकार द्वंद में फसी कि सरकार गाहों का विकास करेगी या सहरों का विकास करेगी सरकार द्वंद में फसी रिफर्म करेंगे या कल्यान राज्य की स्थापना करेंगे विदेश निती को तवर्जो देगे या रख्षा निती को तवर्जो देगे शरकार वीरेट चलाएंगे या जन प्रतिनीदी चलाएंगे ये सरकार कोई भी ध्वंद में फसे बगर ये सिद्ध कर दिया है कि किसानों का भी विकास होग सकता है, उद्योगों का भी विकास होग सकता है, जाओं का भी विकास हो सकता है, सहर का भी विकास हो सकता है, विफांस भी हो सकते हैं, जन कल्यान के काम भी हो सकते हैं, विदेश प्रकार से वण्डो में से सरकार को बार धिकालने का काम इस देश के प्रधान मंत्री मेरेंदर मोदी जीने क्या है सवापती महदय antiparty democratic system में स्वाभावी ध्क है तो विपक्स का जाई तो है कि सरकार एक कंजोर कडियों को लोगों के सामने रख रख यह लोगों का दाई तो है इसलिए कई बार सदन की कारेवाही को देखने वाले लोग पसो पस में पढ़ते हैं कि सच क्या है जूट क्या है मिडिया में भी यह दोनों प्रकार के द्वंद चलते रहते हैं मगर अगर लोक तंत्र में सरकार ठीक से चली या न चली इसका पैमान में 2014 की सरकार होने के बाद हर्याना में चुनावाया हम जीद करायें कांगरेस की सरकार गई जार्खन में चुनावाया, हम जीत कराए, कॉंग्रेस की सरकार गई, कास्मीर में चुनावाया, हम जीत कराए, कॉंग्रेस की चुनावाया, बिहार और दिल्ली में चुनावाया, हमारी सरकार नहीं बनी, पनमत प्रतिसत बढ़ा हमारा, आसाम में चुनावाया, कॉंग्रेस खाइ बात्पा की सर्कार मनिपूर में चुनावाया कॉंग्रेस घाइ बात्पा की सरकार बनिए उत्रप्रदेश में चुनावाया सपआ कोंग्रेस आरी भातपा जिती और अभी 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 गुजरात में भी चुनाव आया सभापती महोदे गुजरात में भी चुनाव आया सभापती माओदर अब कुछ लोगों को हार में भी जीत दिखाई पड़ती है अब हम क्या करें इसका हमारे पास रास्ता ही नहीं एक राज्य ऐसा हो आजादी के बाद एक राज्य ऐसा हो जहां किसी एक दल को 49 प्रतिसत वॉट मिला है तो मैं मानने को तयार हो कि गुजरात म जनादेश उन्चास प्रतिसत वॉट हर दूसरा वॉट भारती जनता पार्टी को प्राप्त हुआ है 22 साल साचन में रहने के बाद फिर से 5 साल के लिए जनादेश मिला है 1965 के बाद सभापती महोदर 1965 के बाद एक भी कॉंग्रेस सरकार ऐसी नहीं है मैं रेकोर्ट चेक करकर आया हूं जो सटाइस साल के लिए सासन में रही है फिर भी इसमें जीत दिखाई पड़ती है और हम क्या करते हैं क्या कर सकते हैं सभापती महोदर मैं इतना निश्चिक के कह सकता हूं कि तीन नासूर हमारे देश तंत्र को देश के लोग तंत्र को बहुत समय से डसे हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्रूतों की बड़ी उपलब्दी है कि इस देश के लोग तंत्र में से उन्होंने वन्सवाद जातिवाद और तुष्टी करण को उखाड करें हैं हमारे लोग तंत्र को इस अभिसाब से मुक्त करने का काम भारतिय जनता मोदी जीने किया है सभापती महोदे हमने एक पारदर सी सरकार चलाई है एक नीना एक सरकार चलाई है एक संवेधन सिल सरकार चलाई है और भारत गवरों को प्रस्ताफिक करने की सरकार साड़े तीन साल तक चलाई है इसलिए जनादेश मिला है राष्ट्रपती महोदे ने और इस देश के प्रधान मंत्री ने एक विचार देश के सामने रखा था सभापती महोदे कि इस देश में बारम बार चुनाव के कारण विकास में बाधा होती है। साजपा का फाइदा होगा। मगर कोई भी स्थिती तत्कालीन जो सिती होती है वो हमेशा की नहीं होती है। आज हमारा फाइदा होता है कल किसी और का होगा। मेरा सभी सभी लोगों से एक अनुरोध हैं कि इस पर एक अच्छी बहस देश में हम छेड़े। सभी दल इसमें हिस्सा ले और एक साथ चुनाव के लिए एक साथ चुनाव के लिए आगे आएं। और मैं कहना ही कहना चाता हूँ सभापती महोदय के प्रधान मंत्री जी ने एक न्यू इंडिया का सपना देखा है। इस प्रकार के न्यू इंडिया के निर्मान के लिए ये सरकार आगे बढ़ रही है। ग्राष्ट्रपती महोदय ने भी अपने भासन में इस सारी चीजों को बहुत अच्छे तरीके से रखने का प्रयास किया था। इसलिए उनका धन्यवाद करकर मैं मेरी बात को समाट करता हूँ। प्राष्ट्र मेरी प्राष्ट्रपती मुझा थाप्राष्ट्रपती थाच्छुए। प्राष्ट्र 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 शुरू इस रिसाब से बीजेपी को 2.47 बीजेपी को 2.47 मिनिट्स को 2.36 बीजेश को 52 मिनिट्स आइसा अरेडी डिवीजन हो चुका है। वो मेरा सामने है वो उसमें कुछ गरह दिखा होगा मेरा कहना यह है तो सभी पार्टियों को आप कितना समझ देना चाहे उतना नीजिए आदिकार आपके पास है वंगर आपस में चिर्चा कर करके कि다ना लोग बोलना कितना समय देना वो अपताया करें तो अच्छा होगा इसमें किसी को कोई संका होना नचाहिए किसी को ज्याला समय ऐसा मिलेगा नहीं number one number two three please number two maiden speech है और एक पार्टी का अज्यक्ष भी बोल दाए वो तो secondary विशे है main issue maiden speech तो इसलिए हम लोग तोड़ा सहन सीध होके बाकी लोगों को सुनना है तीसरा तीसरा ने आपने सुना बाकी लोगों ने वाक्या भी किया मेरा कहना ये है प्रेस एक कोई ये इस नाते चारती वेर्टी तो इस ये डिए इस इस दूब इस इस पूर्टी से सिर्फ पूर्टी जिए यदिए उप्र विशेश्टरा पूर्टी जिए अप आपस्पर सभापती जी इस सदन में आधरणिय हमारे सम्मानित सदस्य और जो हमारी भारती जंता पार्टी के सम्मानित राश्ट्रिय अध्यश्जी भी है श्रीमान अमिद भाई शाह ने जो प्रस्ताव रखा है उसका मैं रुधय पुर्वक अनुमोदन करने के लिए यहां पर खड़ा हूँ मोदेब मेरे पुर्ववक अने देश की राजनीती है और विशेश रूप में देश के गवर्नन्स के संदर में सरकार किस पद्धती से विविन मोर्चो पर एक लड़ाई लड़ रही है और कैसे परिवर्तन को मुहाया करने की कोशिश में प्रामानिक्ता से लगी हुई है इसका एक विश्तुत चित्र हमारे सम्मुक रखा है एक बिग पिक्चर हमारे सामने आया है और इसलिए जिन बातों को मेरे पूरो वक्ता ने स्पर्श किया है उनको पुना एक बार कहने की कोई आवश्यक्ता नहीं मगर राजनीती शास्त्र और गवर्नन्स के एक छात्र के रूप में जब विगत साड़े तीन पवने चार सालों के आदरिनिय प्रधानमंत्री नरेंदर भाई मोदी जी के नेतरुत वाले सरकार के काम को मैं देखता हूं समझने की कोशिश करता हूं विश्लेशन करता हूं तो मेरे जैसे चात्र के सामने तीन बिंदू आते है अद्धिक्ष मोहदै सभापती जी मुझे लगता है कि इस सरकार ने आखिर कर आने वाली पीडिया तो ये पूछने वाली है कि what is your value addition आपने नया क्या किया जी ये तो कोई भी पूछेगा पूछना लोकतंत्र में एक अधिकार भी बनता है मैं मानता हूं कि इस सरकार की विशेश्टाओं के जो तीन पहलू है जिसको मैं संक्षेप में विवरंक भी आपके संबुक रखूंगा पहली बात है कि इस सरकार का पहला पहलू है कि politics through inspiration प्रेरणा के अधार पर राजनीत अधिक्ष्मोहरे इसलिए महत्वपूर्ण है कि देश में विचारधारा की प्रेरणा पर काम करने वाले बहुत कम राजनीतिक दल है बहुत सारे दलो की प्रेरणा किसी एक घराने के साथ दुर्भाग के वर्ष्टी संबंदित होती है तो प्रेरणा का जो एक निरंतर और वातावरण बनना चाहिए वो बनता नहीं दिखाए देता दूसरी बात है कि governance through innovation नवाचार के आधार पर शासक्ता का परिचे ये इस सरकार का एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है और तीसरी बात है transformation through implementation अधेक्ष महते हैं हम कहते हैं कि the test of sugar is in eating वैसे ही जो नीतिया आती है जो कारेक्रम बनाए जाते हैं उनके परिणाम किस पदधती से निकल कर आते हैं इसका परिचे क्रियानवयन के माध्यम से मिलता है और मैं संक्षेप में इन तीन पहलूओं को आपके सम्मुक उजागर क करूंगा सभापती मोदे मैं जब सोचता हूं कि यह सारा क्यों हो पाया मुझे ऐसा ध्यान में आता है कि इस देश में आधरिणिये प्रधार मंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृतों में एक ऐसा जननायक हमें मिला है जिसका अपना कोई व्यक्तिगत अजेंडा नह में किसी के मन में कोई संदेय नहीं है दूसरी बात यह है कि किसी एक समाज विशेश को केवल आगे बढ़ाना हम देखते हैं कि कई हमारे बान्यवर राजनीतिक नेता अपने अपने समाज विशेश के अधार पर अपनी राजनीति करते हैं प्रधान मंत्री हमेशा सबका सा सबका विकास की बात करते हुए और उसी कारेक्रम को अमल में लाने की कोशिश करते हुए आगे बढ़े है चाहे वो गुजरात में है अभी केंदर में हमारे केंदर सरका का नितरुत्व कर रहे हो तो ये भी मैं मानता हूं कि ये देश के राजनीती में और देश का जो है उसमें एक विशेष्टा इस पहलू की भी है जिसको मैं उजागर करना चाहूंगा अधिक्ष्मोरे मैंने इनौवेशन का जिकर किया अभी लोग इनौवेट करते हैं नवाचार से सोचते हैं नई कलपनाओं को लडाते हैं क्योंकि एक उर्जा अंदर होती है कोई करने क कि एक ललक होती है कर कुछ हम दिखाए कुछ अलग